Hello everyone, welcome to my YouTube channel. So friends, जैसा कि यहाँ पर एक कटिंग देख रहे हैं, यूपीपीएससी सीधी भर्ती में अभ्यर्थियों की सक्रीनिंग परीक्षा के अंक जो है अब डायरेक्ट जुड़ेंगे। इसके बारे में यहाँ पे अपडेट आ चुकी है। तो यूपीपीएससी से बड़ी अपडेट आ चुकी है। तो फ्रेंड्स, पूरी अपडेट को हम यहाँ पर इस वीडियो में कवर करेंगे। चार जुलाई की ये बड़ी खबर यहाँ पर आप लोगों के लिए आ चुकी है। तो सबसे पहले नोटिफिकेशन यहाँ पर हम आपको पूरी बताएंगे। और नोटिफिकेशन में जाने से पहले अगर अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं फिर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलते हैं अपडेट की तरफ। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हो ऊपर लिखा हुआ है यूपीपीएससी सीधी भर्ती में जुड़ेंगे अभ्यर्थियों की सक्रीनिंग परीक्षा के अंक। तो सक्रीनिंग परीक्षा जो होती है, जो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होते हैं, उसमें सक्रीनिंग परीक्षा के अंक अब यहाँ पर जुड़ने वाले हैं। तो जितने भी यूपीपीएससी के कैंडिडेट्स हैं उनके लिए ये बड़ी खबर है। जो ये यूपीपीएससी का एग्जाम देते हैं उनके लिए ये बड़ी खबर यहाँ पर आ चुकी है। तो यहाँ पे देख सकते हैं लिखा है शासन को भेजा गया प्रस्ताव अभी सिर्फ इंटरव्यू के आधार पर होता है अंतिम चयन। तो अभी तक जो है इंटरव्यू के आधार पर अंतिम चयन होता था, लेकिन अब सक्रीनिंग परीक्षा के भी जो है मार्क्स आपके जुड़ेंगे। अब यहाँ पे पूरी खबर दी गई है, दिया गया है यूपी पीएससी यानी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग सीधी भर्ती में महत्वपूर्ण बदलाव करने जा रहा है। अब सीधी भर्ती के अंतिम चयन में सक्रीनिंग परीक्षा के अंक भी जोड़े जाएंगे। इस व्यवस्था को लागू करने के लिए आयोग ने शासन को प्रस्ताव भेज दिया है। प्रक्रिया अंतिम चरण में है, शासन से मंजूरी मिलते ही इसे लागू कर दिया जाएगा। फिर आगे दिया गया सीधी भर्ती में लगातार आरोप लगते रहे हैं कि इंटरव्यू के माध्यम से अपने चहेतों को मनमाने अंक देकर उनका चयन कर लिया जाता है। प्रतियोगी प्रतियोगी छात्रों ने कई बार सूचना के अधिकार के तहत आयोग से पूछा भी कि इंटरव्यू में अभ्यर्थियों को अंक देने का क्या आधार है, लेकिन कोई स्पष्ट जवाब नहीं मिला। दरअसल आयोग सीधी भर्ती में सक्रीनिंग परीक्षा तभी कराता है जब पदों की संख्या काफ़ी अधिक होती है, और जब पदों की संख्या ज़्यादा होती है तभी यहाँ पर सक्रीनिंग परीक्षा कराई जाती है। सक्रीनिंग परीक्षा में मिले अंकों के आधार पर अभ्यर्थियों को इंटरव्यू के लिए आमंत्रित किया जाता है। तो जो आपकी रिटन एग्जाम होता है, सक्रीनिंग परीक्षा होती है पहले, उसके आधार पर जो है इंटरव्यू के लिए आपको बुलाया जाता है। फिर यहाँ पर लिखा है सक्रीनिंग परीक्षा में वर्ष दो हज़ार उन्नीस से निगेटिव मार्किंग भी होने लगी है, लेकिन इस परीक्षा में मिले अंकों को अंतिम चयन परिणाम में शामिल नहीं किया जाता है। वहीं प्रतियोगी छात्र जो है यह सवाल उठाते रहे हैं कि जब सक्रीनिंग परीक्षा के आधार पर योग्य अभ्यर्थियों को इंटरव्यू के लिए आमंत्रित किया जा रहा है तो परीक्षा में मिले अंकों का चयन परिणाम में क्यों नहीं जोड़ा जा रहा है। तो इसके लिए यहाँ पे कैंडिडेट्स काफ़ी बार जो है इस पर सवाल भी उठा चुके हैं। अब यहाँ पे दिया गया इस सक्रीनिंग परीक्षा के मानक जो है अभी स्पष्ट नहीं है। तो यहाँ पे लिखा गया है सीधी भर्ती में सक्रीनिंग परीक्षा के अंक जोड़कर आयोग अभ्यर्थियों को राहत देने तो जा रहा है, लेकिन आयोग ने अब तक यह स्पष्ट नहीं किया है कि सक्रीनिंग परीक्षा कराए जाने के स्पष्ट मानक क्या हैं।
पिछले दिनों अर्थ एवं सांख्यिकी अधिकारी सहित कई भर्तियाँ, भर्तियों में बिना स्क्रीनिंग परीक्षा के इंटरव्यू करा दिए गए। अभ्यर्थियों ने इस पर अपनी आपत्ति भी जताई। प्रतियोगी छात्रों ने सूचना के अधिकार के तहत आयोग से इस पर सवाल किया, लेकिन कोई स्पष्ट जवाब नहीं मिला। सचिव की ओर से बयान दिया गया था कि जिन सीधी भर्तियों में पदों की संख्या काफ़ी अधिक होती है, वहीं वहाँ स्क्रीनिंग परीक्षा कराई जाती है। वहीं अभ्यर्थियाँ, अभ्यर्थी जानना चाहते हैं कि सीधी भर्ती में स्क्रीनिंग परीक्षा कराने के स्पष्ट मानक क्या हैं, न्यूनतम कितने पदों पर भर्ती के लिए स्क्रीनिंग परीक्षा कराए जाने का प्रावधान है। तो यहाँ पर जो स्क्रीनिंग परीक्षा को लेकर जो है काफ़ी सारे कैंडिडेट्स को कुछ जो है क्वेरीज हैं, इस पर जो है आयोग अभी स्पष्ट जवाब नहीं दे पा रहा है कि मानक क्या है स्क्रीनिंग परीक्षा के, कितने कैंडिडेट होंगे तभी स्क्रीनिंग परीक्षा कराई जाएगी और कितने कब होंगे तो स्क्रीनिंग परीक्षा नहीं होगी, डायरेक्ट इंटरव्यू होगा। और यहाँ पे एक और अपडेट यहाँ पे दी गई, अभ्यर्थियों को परिणाम से पहले चाहिए उत्तर कुंजी। तो अभी तक जो है यूपीपीएससी का एक जो सिस्टम रहा है उसमें ये रहा है कि यहाँ पर परिणाम से पहले उत्तर कुंजी अब यहाँ पे मांगी जाए, क्योंकि अभी तक result जारी कर दिया जाता था, पहले पहले result आ जाता था, उसके बाद जो है यहाँ पर आंसर की दी जाती थी। तो ये जो है इसको अब चेंज करने के लिए यहाँ पर कैंडिडेट्स जो है लगातार मांग कर रहे हैं कि पहले उत्तर कुंजी चाहिए, फिर जो है result आप हमको प्रोवाइड करें। तो यहाँ पर देख सक, देख सकते हैं दिया गया है, देर से संशोधित उत्तर कुंजी मिलने पर छात्र मजबूती से नहीं रख पा रहे अपना पक्ष। दिया गया उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग पिछली कई भर्तियों से उत्तर कुंजी अंतिम चयन परिणाम के बाद जारी कर रहा है। अभ्यर्थियों का आरोप है कि इसकी आड़ में धांधली हो रही है। अभ्यर्थी चाहते हैं कि अंतिम चयन परिणाम से पहले संशोधित उत्तर कुंजी जारी की जाए ताकि इसमें गलती होने पर वह मजबूती से अपना दावा कर सके। अभ्यर्थियों ने मुख्यमंत्री को यह पत्र भेजकर परिणाम से पहले उत्तर कुंजी जारी करने की मांग की है। पूर्व में आयोग अंतिम चयन परिणाम जारी होने से पहले संशोधित उत्तर कुंजी जारी कर देता था। अगर अभ्यर्थी संशोधन से संतुष्ट नहीं होते तो होते थे तो उचित फोरम पर अपनी बात रखने का उन्हें पूरा वक्त मिल जाता था, लेकिन अब ऐसा नहीं रह गया है। आयोग ने पीसीएस 2019 और इसके बाद हुई परीक्षाओं की संशोधित उत्तर कुंजी जारी करने की व्यवस्था ही बदल दी। आयोग ने जब पीसीएस 2019 और 2020 की उत्तर कुंजी एक साथ जारी की तो उसमें 38 सवाल गलत थे। तो यहाँ पर यही दिक्कत है कि जो इसीलिए जो है कैंडिडेट पहले उत्तर कुंजी की मांग कर रहे हैं। हाई पावर कमेटी में छात्र प्रतिनिधियों को शामिल करें आयोग। फिर यहाँ पर स्केलिंग के मुद्दे पर उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से गठित हाई पावर कमेटी में छात्र प्रतिनिधियों को भी शामिल करने की मांग की गई है। युवा मंच के संयोजक राजेश सचान ने आयोग पर छात्रों को गुमराह करने का आरोप लगाया है। उनका कहना कि हाई पावर कमेटी में छात्र प्रतिनिधियों की भागीदारी इसलिए जरूरी क्योंकि आयोग लगातार इस बात पर जोर दे रहा है। तो फ्रेंड्स, ये जो है बहुत ही अच्छी खबर है कैंडिडेट्स के लिए कि जो है यहाँ पर जो अभी तक स्क्रीनिंग के मार्क्स नहीं जोड़े जाते थे, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट जो कराए जाते थे, यानी कि डायरेक्ट इंटरव्यू के आधार पर यहाँ पर आपका सिलेक्शन होता था, उसमें जो है स्क्रीनिंग परीक्षा नहीं जोड़ी जाती थी। अगर किसी भी स्क्रीनिंग परीक्षा हुई भी और इंटरव्यू है लास्ट में, तो उसमें जो है स्क्रीनिंग के मार्क्स नहीं जोड़े जाते थे, यानी कि लिखित परीक्षा के मार्क्स नहीं जोड़े थे। अब उनको यहाँ पर जोड़ा जाएगा, उनके लिए जो है शासन को प्रस्ताव भेज दिया गया और जल्द ही ये लागू भी हो जाएगा। लेकिन स्क्रीनिंग परीक्षा के मानक अभी स्पष्ट नहीं है कि कितने कैंडिडेट्स होंगे तभी स्क्रीनिंग परीक्षा होगी और पदों की संख्या अगर ज़्यादा है उसके बाद कैंडिडेट्स कम है, तो कितने कम कैंडिडेट्स पर जो है स्क्रीनिंग परीक्षा नहीं कराई जाए इसके माने कभी स्पष्ट नहीं है। लेकिन यहाँ पर जो है प्रस्ताव भेजा गया कि स्क्रीनिंग परीक्षा के बाद जो इंटरव्यू होता है उसके जो है नंबर जुड़े स्क्रीनिंग परीक्षा के भी, और जो है अभ्यर्थी यहाँ पे मांग भी कर रहे हैं इसकी। और दूसरे साथ चीज़ ये भी है कि उत्तर कुंजी की मांग अब पहले की जा रही है, आंसर की की मांग जो है अब कैंडिडेट्स लगातार कर रहे हैं। इसके लिए मुख्यमंत्री को ज्ञापन भी दिया जा चुका है। तो फ्रेंड्स ये बड़ी अपडेट यहाँ पर मैंने इस वीडियो में कवर कर दी है, तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखें के लिए थैंक यू सो मच. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।